NEET UG Counselling 2023 जाने कब शुरू होगी केंद्रीय संस्थानों AIQ और स्टेट कोटा सीटों के लिए काउंसलिंग। NEET UG Counselling 2023 नतीजों की घोषणा के बाद अब मेडिकल, डेंटल, आयुष और नर्सिंग स्नातक प्रवेश परीक्षा में प्रदर्शन के आधार पर देश भर से सफल घोषित 11.45 लाख उम्मीदवारों के दाखिले के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया का आयोजन किया जाएगा। एनटीए द्वारा नीट यूजी रिजल्ट 2023 की घोषणा मंगलवार 13 जून को किए जाने के बाद इस बार की मेडिकल, डेंटल, आयुष और नर्सिंग स्नातक प्रवेश परीक्षा में प्रदर्शन के आधार पर देश भर से सफल घोषित 11.45 लाख उम्मीदवारों के दाखिले के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया का आयोजन किया जाएगा। उम्मीदवारों को एनटीए द्वारा जारी स्कोर और रैंक के आधार पर केंद्रीय वित्तीय सहायता प्राप्त चिकित्सा शिक्षा संस्थानों की सीटों और सभी राज्यों सरकारों से वित्त प्राप्त संस्थानों व निजी कॉलेजों में निर्धारित 15 फीसदी ऑल इंडिया कोटा AIQ सीटों और इन राज्यों के संस्थानों की स्टेट कोटा सीटों पर दाखिले के लिए काउंसलिंग का आयोजन जल्द ही किया जाएगा। NEET UG Counselling 2023 केंद्रीय संस्थानों और AIQ सीटों के लिए काउंसलिंग। केंद्रीय संस्थानों की सीटों और ऑल इंडिया कोटे की सीटों पर दाखिले के लिए काउंसलिंग का आयोजन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की मेडिकल काउंसलिंग कमेटी एमसीसी द्वारा किया जाता है। जिन उम्मीदवारों को केंद्रीय संस्थानों या राज्यों की AIQ सीटों के लिए सफल घोषित किया गया है, वे एमसीसी की आधिकारिक वेबसाइट mcc.nic.in पर उपलब्ध कराए जाने वाले NEET UG Counselling 2023 online registration form के माध्यम से अपना पंजीकरण कर सकेंगे। प्राप्त जानकारी के मुताबिक एमसीसी द्वारा काउंसलिंग का आयोजन जुलाई 2023 माह के दौरान किया जाएगा। उम्मीदवार समिति की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करते रहें। NEET UG Counselling 2023 state quota सीटों के लिए काउंसलिंग। दूसरी तरफ जिन उम्मीदवारों को विभिन्न राज्यों के मेडिकल कॉलेजों की स्टेट कोटा सीटों के लिए क्वालिफाई घोषित किया गया है, वे उस संबंधित राज्य सरकार के स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा विभाग या निदेशालय या बनाई गई विशेष समिति द्वारा आयोजित की जाने वाली काउंसलिंग के माध्यम से दाखिला सकते हैं। स्टेट कोटा सीटों की काउंसलिंग भी जुलाई में शुरू की जा सकती है। उम्मीदवार संबंधित राज्य के स्वास्थ्य विभाग या निदेशालय की वेबसाइट से काउंसलिंग को लेकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। एडमिशन गाइडेंस के लिए आप www.medicaleducare.com पर विजिट कर सकते हैं। हम आपको नीट यूजी काउंसलिंग के बारे में सारी जानकारी देंगे। थैंक्स.